अंजनी पुत्र, वायु पुत्र, केसरी पुत्र, Hanuman जी को हम इतने सारे नाम से जानते हैं, पर Hanuman जिस नाम से उनको सबसे ज़्यादा जाना जाता है, क्या आप ये जानते हैं कि वो नाम उनको अपने माता पिता ने नहीं दिया था? Hanumanji के जो माता पिता थे उनका नाम था अंजना और केसरी। उन्होंने जो उनको नाम दिया था वो था Bajrang. अब बात ऐसी है, एक समय पे Bajrang सोए हुए थे तो उनके माता पिता कुछ काम करने के लिए बाहर चले गए। अब उसी दौरान Bajrang की आंख खुल गई। अब जब वो उठ गए उनको लगी भूख। उन्होंने बाहर देखा, उनको सूरज दिखा। उन्होंने सोचा सूरज एक फल है, मधुर फल जानो, तो उसको खाने के लिए वो लपक पड़े। कितना लपक पड़े? युग सहस्त्र योजन। वो जा रहे थे बड़ी तीव्रता से, क्योंकि सूरज तो इतना दूर है। उसी समय सूर्य ग्रहण हो रहा था, यानी कि राहु आ रहा था। राहु ने देखा कि क्या बंदर है जो इतनी तीव्रता से जा रहा है, तो उनको थोड़ा भय लगा। तो इंद्र के पास गए। इंद्र को आया गुस्सा, उन्होंने वज्र दे मारा Hanuman पर, और वो वज्र जो लगा उनके जबड़े पे लगा, जिसकी वजह से उनको जब चोट लगी वो धरती पे गिरे और बेहोश हो गए। अब Hanumanji कौन है? Hanumanji है वायुपुत्र। तो वायु यानी कि जो पिता है उनको आया गुस्सा, उन्होंने चलना बंद कर दिया। अब जब हवा नहीं चलेगी तो सब आतंक फैल जाएगा। ये देखकर सारे देवता काफ़ी परेशान हो गए। ब्रह्मा अंदर आए इस बात में। अब ब्रह्मा ने ऐसी बातचीत की जिससे वायु का जो वायुदेव का जो गुस्सा था वो थोड़ा कम हो गया। फिर उन्होंने Hanumanji को ठीक किया और वो उठ गए। अब Hanuman जो नाम आता है संस्कृत में, हनु का मतलब होता है जबड़ा और मान का मतलब होता है आड़ा टेढ़ा, क्योंकि Hanumanji का जो जबड़ा है वो थोड़ा सा आड़ा टेढ़ा है उस, अ, अ, शस्त्र के लगने की वजह से, इसीलिए Hanuman को हम कहते हैं Hanumanji. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। जय Bajrang बली।